हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे channel पे स्वागत है। आज मैं आपके लिए तंदूरी चाय की रेसिपी लेके आई हूँ। जो हम तंदूरी चाय बनाएंगे उसको हम बिना तंदूर के बनाएंगे और इसका जो स्वाद है बहुत ही लाजवाब होता है। आप जब चाय को बना के पियेंगे तो आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी क्योंकि इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। तो आपके घर कोई गेस्ट आए तो आप चाय को ज़रूर बना के पिलाइएगा, उनको भी बहुत पसंद आएगी। अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नई और मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की स्पेशल तंदूरी चाय बनाना, वो भी बिना तंदूर के। तो इसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक पैन और जब पैन गर्म हो जाएगा तो उसमें हम डाल देंगे वन टेबल स्पून चाय पत्ती और इसको लो फ्लेम पे ही हमें एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। हाई फ्लेम पे नहीं करना है, बिल्कुल आप फ्लेम को लो करके रखिएगा। तो लो फ्लेम पे हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे एक मिनट के लिए और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। मैंने यहाँ पे दो चम्मच चीनी का यूज़ किया है, तो आप अगर ज़्यादा मीठा चाहते हैं तो आप चीनी और ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। इसको भी हम लो फ्लेम पे ही इस तरह से थोड़ी देर तक भून लेंगे और इसको मेल्ट होने देंगे। तो ये देखिए एक से दो मिनट लगते हैं इसको मेल्ट होने में। ये धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू हो गई है। तो हमें इस तरह से चलाते रहना है और चीनी को अच्छे से पिघलने देना है। जब चीनी पूरी अच्छे से पिघल जाएगी और इसका जो ब्राउन कलर है वो आ जाएगा, मतलब जो कैरेमल है वो बनना चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको चलाते रहना है बीच बीच में और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देना है। और इस टाइम पे भी हमें गैस का फ्लेम जो है वो लो ही रखना है। आप गैस का फ्लेम को बिल्कुल हाई मत कीजिएगा, नहीं तो ये चीनी है वो जल जाएगी और जो चाय का स्वाद होगा वो एकदम जला हुआ आएगा। तो ये देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और ये हल्के हल्के कैरेमल होने लगी है, बनने लगी है। तो हम इसको क्या करेंगे, अब लो फ्लेम पे ही पकाना है हमें। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब हम इसमें डाल देंगे दूध। मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ कप दूध का यूज़ किया है। दूध आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसमें पानी बिल्कुल नहीं यूज़ करेंगे, दूध का ही यूज़ करेंगे। तो इस तरह से ये देखिए लो फ्लेम पे ही हमें इसको दूध डालने के बाद इसको चलाते रहना है। ये जो गाढ़ सी बन गई है वो एकदम से मेल्ट हो जाएगी। तो ये देखिए दो मिनट के अंदर ही ये एकदम से मेल्ट हो गई है। अब हमें इस चाय को बहुत देर तक नहीं पकाना है, बस मीडियम फ्लेम पे हम इसे दो मिनट तक और पका लेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे पकाएंगे। अब इसमें डाल देंगे कुटी हुई अदरक, साथ ही इसमें डाल देंगे तुलसी की कुछ पत्तियाँ और इसका स्वाद और बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी इलायची पाउडर। आप चाहे तो उसको कूट के भी डाल सकते हैं। इन सबको डालने से चाय का जो स्वाद है वो बहुत बढ़ जाएगा। इनको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे पकाएंगे, दो मिनट तक ही पकाएंगे। बीच बीच में आप इसे इस तरह से चलाते रहिए जिससे इसका जो स्वाद है, सारे जो हमने मसाले इसमें डाले हैं अदरक, तुलसी और इलायची, वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसका जो स्वाद है वो और भी बढ़ जाएगा। तो हमें इसे बस दो मिनट तक ही पकाना है।
तो ये देखिए, इसको पकते हुए दो मिनट हो गए हैं। मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाया है और ये चाय है हमारी पक के एकदम रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसको छान लेते हैं। तो ये देखिए, हमारी स्पेशल तंदूरी चाय बन के रेडी है, वो भी बिना तंदूर के। आप जब इस चाय को पियेंगे तो आपको एकदम स्वाद तंदूरी चाय की तरह आएगा और इसका जो स्वाद है आप भूल नहीं पाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है ये चाय पीने में। तो आप इस चाय को ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर पे और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये चाय कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन है, उसे प्रेस करना ना भूलिएगा। और साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई और मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। Thank you.